हिमाचल प्रदेश के प्रसिद्ध धार्मिक स्थल चूड़धार के लिए जल्द हेलीकॉप्टर सेवा शुरू होने जा रही है। कांग्रेस महासचिव और रजनीश किमटा की मौजूदगी में हेलीकॉप्टर का सफल ट्रायल हुआ। ट्रायल के लिए देहरादून से एक निजी कंपनी के छह सीटर चॉपर की सेवाएं ली गई। कालाबाग में हेलीकॉप्टर उतारने का ट्रायल किया गया, जो कि सफल रहा। हेलीकॉप्टर के ट्रायल के दौरान उपायुक्त आदित्य नेगी भी उपस्थित रहे। कांग्रेस महासचिव रजनीश किमटा ने लिखा है कि चूड़धार में हेलीकॉप्टर की सफल परीक्षण लैंडिंग हुई है। अब हिमाचल के चूड़धार में चूड़ेश्वर महादेव शिरगुल महाराज जी के दिव्य दर्शन और आशीर्वाद प्राप्त करना सभी प्रदेश और देशवासियों के लिए आसान होगा। ये एक सपना था जो सामूहिक प्रयास से सच हो गया। इसका विशेष श्रेय हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की दूरदर्शिता को जाता है। उन्होंने कहा कि जल्द ही हेली टैक्सी सेवा शुरू की जाएगी, जिससे यहां आने वाले लोगों को काफ़ी राहत मिलेगी। और क्या कुछ कहते हैं कांग्रेस महासचिव रजनीश किमटा, आइए सुनते हैं।
आज चूड़ेश्वर महाराज जी के आशीर्वाद से, जो हमारे आराध्य देव है श्री गुरु महाराज जी, उनके आशीर्वाद से हमारा जो तीर्थ स्थान है चूड़धार, वहाँ पर हमें आज सौभाग्य प्राप्त हुआ हेलीकॉप्टर की लैंडिंग करवाने का। वर्षों पुराना सपना हमारे क्षेत्र के लोगों का, न सिर्फ चौपाल क्षेत्र के बल्कि पूरे हिमाचल प्रदेश के लोगों का एक सपना था कि वहाँ पर किसी तरह से हेलीकॉप्टर सर्विस जो है वो आने वाले समय में शुरू हो। उसका जो पहला चरण है वो आज हमने पूर्ण किया।
आपको बता दें, चूड़धार मंदिर लाखों लोगों की आस्था का केंद्र है। यहाँ सिरमौर के नौहराधार और शिमला के चौपाल से करीब छह घंटे की चढ़ाई चढ़कर पहुंचा जाता है। ग्यारह हजार नौ सौ पैंसठ फीट की ऊंचाई पर स्थित भगवान शिव की मूर्ति भक्तों को भगवान के साक्षात दर्शन का अनुभव कराती है। यहाँ पहुंचने पर शिमला और सिरमौर का खूबसूरत नज़ारा भी दिखता है। हर साल लाखों की संख्या में भक्त पैदल चढ़कर भगवान शिव के दर्शन करने के लिए आते हैं। जिला शिमला और सिरमौर की सबसे ऊंची चोटी पर विराजमान देवता शिरगुल महाराज हिमाचल के साथ पड़ोसी राज्य उत्तराखंड के जौनसार बाबर के लिए भी लाखों लोगों की आस्था है। जिला शिमला और सिरमौर की सबसे ऊंची चोटी पर विराजमान देवता शिरगुल महाराज हिमाचल के साथ पड़ोसी राज्य उत्तराखंड के जौनसार बाबर के भी लाखों लोगों की आस्था के प्रतीक है।